हम सब जानते हैं कि यह शहर हैदरबाद के शहर में और गच्ची बोली, खाइबराबाद, राच उकंडा में भी हम यह ट्राफिक का मसला जो है बढ़ता जा रहा है दिन बर दिन यहां पर जो ट्राफिक के बारे में हमको कंप्लेंट्स पहुंच रहे हैं वो बढ़ते जा रह इसके बारे में ट्राफिक मैनेजमेंट इसको कैसे अच्छे से करें इसके बारे में हम ट्राफिक पोलिस ऑफिसर से बहुत डिसकेशन किये हैं हम सबको बताना चाहते हैं कि आज यह तीन कमिशनरेट जो का एरिया है करीब-करीब 7500 किलोमेटर का जो रेडियस है वहाँ पर 88 मतलब 88 लाक लाक वेहिकल्स अभी आ गया है रोड पर और एक दिन में 1500 वेहिकल्स का रिजिस्ट्रेशन हो रहा है आटिये आफिसस में तो आप सोच सकते हैं कि कि इतने नए वेहिकल्स रोड पर आ रहे हैं और ट्राफिक का मसला जो है कितना खराब होता जा रहा है तो इसमें दो तीन बात हम समझने की कोशिश करने चाहिए कि यह जो रोड है जो कैरेज वेहिकल्स आ गए उसके बाद रोड का एरिया जो है अगर कम होता जाएगा बिकाज अफ एंकोच्मेंट्स हम देख रहे हैं कि दुकानदार जो है उनके दुकान के आगे छोटे-छोटे शेड्स का परमिशन दे रहे हैं और फुटपाथ एंकोच करने के लिए कोशिश कर रहे हैं आगे-ागे आ रहे हैं रोजबर रोड इसके अलावा जो भी फुट रोड पर चलना पड़ रहा है और जो रोड पर जो गाडियां जाना है या बसेस को रुखना बस्ता पर वो पूरे एंकोच हो चुके हैं तो इसके वज़े से हमारा जो के लिए हैं वो दिन बे-दिन कम होता जा रहा है तो इसलिए जो आप्रेशन रोप हमने टेक अप किया है operation rope का मतलब क्या है rope का मतलब यह है कि removal of obstructive parking and encroachments तो हमारे अफसरान जो है traffic police में हर रोज अपने cranes के साथ और अपने जो mobiles है या जो भी उनके पास साधन है वो सब लेकर अपने areas में traffic police station का दाइरा जो है उसमें वो घूंते रहेंगे और footpaths के जो encroachments है जिसकी वज़े से road पर parking हो रही है यह encroachments आने के बाद क्या होता है दुकान जो दुकाने आ जाती है उसमें खरिदारी करने के लिए लोग अपने गारिया रोड पर रोकते हैं रोड पर रोकने से यह जो जो रोड का स्पेस है वो और कम होता जा रहा है तो इसकी वज़े से हमको यह encroachments को थोड़ा निकालना पड़ेगा और करीशन रोप के दरिये जरीये हम यह सब निकालने की कोशिश आज से शुरू किया है करीब करीब एक हफते से यह अपरेशन रोप बहुत इंटेंसिवली हजरबाइ सिटी में हो रहा है आज मैं अपने अडिशनल सीपी ट्राफिक और डी सीपी ट्राफिक और दूसरे ट्राफिक के अफसरां जो है सभी के साथ मिलके यहां पर आया हूं और इसको तोलिचो की एरिया में जो में एक अपर यहां पर ट्राफिक जैंस इतने हो रहे है कि पर बहुत बेजार हो गया है पर अबक यह法 में से कंप्लेंट's आ रहे हैं कि हमको किसी अ आज हिस्सा लेकर यहाँ को निकाल निकाल कर लेंड को तो इश्की है और मैं अपने ट्राफिक आफिसस को यह भी बताया हूं कि जो आठीसी बसिस हैं उनको बस बेस में जाने के लिए बस बस बेस बस टॉपस के आगे जो जगा है उसको खाली रखना चाहिए उनको दिखाना चाहिए कहां कहां पार्किंग कर सकते हैं यह नहीं होना कि अपने आगे आएगा तो यही नहीं हम और एक चीज का जाहिरा किये हैं कि विए पी मूव्मेंट जो है उसके जरिये ट्राफिक का मैनेजमेंट भी बहुत एफेक्ट हो रहा है हम सब जानते हैं कि जेट प्लेस कैटिगरी के जो है चीफ मिनिस्टर हो गवर्नर हो चीफ जेस्टिस हो उनके लिए हम ट्राफिक क्लेरेंस देते हैं पर अभी आप देखे हैं कि पंदरा सो से जादे साइरेंस हमने सीज किया हैं हर तरीके के लोग बिजनेसमेन हो थोड़े मलेज हो या कोल भी हो सरपंच हो कार्परेटर हो सब लोग अपने अपने घाडियों में साइरें लगा कर जंक्शन आते ही साइरें डाल कर हमारे होम गार्ट्स और अफसरान जो है ट्राफिक के उनको दराने की कोशिश कर रहे है साइरें डाल कर कि हमको जाना है मैं वीएटी हूँ जैसे सबका वीएटी कल्चर जो है वह बहुत उसकी तरफ से बहुत ही दिक्कत हो रहे है ट्राफिक प्राइश्मेंट में तो मैं सबको बताना चाहता हूं कि साइरें हो या रेड लैट हो या ब्लू लैट यह सब इलीग हो साइरेंस को सीज किया गया है आगे चलके भी यह साइरेंस पे हम स्पेशल करते रहेंगे और ट्राफिक मैनेजमेंट के लिए जो है इसको परकरार रखने के लिए पूरी कोशिश करेंगे जब उसको उप्योग करेंगे तो इस तरीके से मैं यहां के MLA साहब जो है काउसर साहब उनको मैं बोला था कि आ वो भी आए वो बोले थे कि आएंगे पर आएंगे पर आएंगे पर वो आए नहीं मैं क्यों नहीं कुछ समझ में नहीं आ रहा क्योंकि हम हमारे ऑफिसर जब कोशिश करते हैं तो दखल अंजाजी उनी की तरफ से वती है है.. जकादा तर वह अपने कोर्परेटर के साथ आ जाते हैं बोलते हैं कि एक वोटर हमारे वोटर है जरीब लोग है ये बोलना शुरु करते है कि मुऺदये बताइए कि इस पर कोई भी जरीब नहीं है यहां पर यह कोई बिहार से आया हो है कोई राजसान से आया हो हर पॉलिटिकल रपेजेंटेटिव से गुजारिश करता हूं कि हाज़रबाद ट्राफिक पॉलीस और हाज़रबाद सिटी पॉलीस लाइन ओडर वाले भी इसमें हाथ देंगे सभी का साथ दो और अगर साथ नहीं देंगे तो ट्राफिक जैम होगा तो आप चिलाएंगे से थाफिक अच्छी से नहीं चल रही है तो हमारे जिम्मदारी नहीं होगी आगे से कि आप हमारे साथ कॉापरिट नहीं करेंगे तो ट्राफिक का मसला आएगा तुर उसके बाद हमारी जिम्मेदारी उसरे कम हो जाएगी तो सबको मैं गुजारिश करता हूं कि सब आगे हमारा साथ दे ट्राफिक मैनेजमेंट में दिल की नालियों का बंद हो जाना लिवर के अमरास, थाइराइड, बवसीर, डाइबेटीस, गिंसी अमरास, जोडों का दर्द, फालिच के इलावा दिगर अमरास का मुकम्मिल और जनाना मरीजों के लिए अलाइदा लेडी डॉक्टर की भी सहुलत है